हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नेहा केचिन कुईन, आज हैं बनाएंगे फॉक्स नट यानि मखाने के लड़ू, आप इसे किसी भी तेवार या फिर वरत में बना सकते हैं, यह आपको इतना पसंद आएगा कि आप बिना वरत कभी बनाना पसंद करेंगे, बहुत ही हेल्दी टेस्टी लगता है खाने में, तो चलिए बनानाएं स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर मैंने लिया है 50 ग्राम मखाना, 50 ग्राम नारियल का पुरादा और 500 ग्राम गूड, ड्राइफूर्स में मैंने यह आप लिया है 3-4 छुवारे, 10-12 पदाम, 12-15 काजू, 15-20 केस्मिस लिया ड्राइफूर्स आप अपने एकॉर्डिंग कमिया ज्यादा कर सकते हैं, अब मैंने यहाप लिया है एक पैन, इसमें मैं दो चमंच घी आड़ कर रही हूँ, और अब मैं मखाने रोस्ट करूंगी, फ्लेम को मैंने लो टू मिडियम रखा है, लो फ्लेम पे आप 5 मिनिट त इसे क्या होगा, ड्राइफूर्स का मॉइस्चर यानि नमी चला जाएगा और क्रंच बना रहेगा, फ्लेम को मैंने लो रखा है, लो फ्लेम पे आप 1 मिनिट तक ड्राइफूर्स को अच्छे तरह से रोस्ट करें, ड्राइफूर्स मेरा अच्छे से रोस्ट हो गया है, पन मिलेगा, लड्डू का स्वाद बहुत बर जाएगा, नारियल का बुरादा भी मेरा अच्छे से रोस्ट हो गया है, यह हलका गोल्डन ब्राउन सा हो गया है, अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, और ठंडा होने देती हूँ, अब हम किसमिस रोस्ट इससे किसमिस थोड़ा फुल-फुल सा जाएगा, किसमिस को आप 30 सेकेंड तक लो फ्लेम पे रोस्ट करें, किसमिस में मेरा अच्छे से रोस्ट हो गया है, अब मैंने यहाप लिया है मिक्सी जार, इसमें मैं रोस्ट क्यों यह मखाने अड़ कर रही हूँ, यह थोड़े से मखाने को हम हाथ से इस तरह से तोड़ लेंगे, यह बहुत आसानी से अराम से तूट जाएगा, इसे हम लड़ू बनाते वक्त इसी तरह एड़ करेंगे, इससे लड़ू में क्रंच आएगा, और लड़ू का स्वाथ बहुत बर जाएगा, इसी तरह हम ड्राइफरूस को भ बुरादा एड्ड कर रही हूँ, अब मैंने यांप लिया है गूर, गूर को आप इस तरह से चाकू की help से कट कर ले इससे गूर को पिघलने में आसानी होगा अब मैं गूर को गर्म कर रही हूँ लो फ्लेम पे आप गूर को मेल्ट होने दे फ्लेम को आफ हाई बिल्कुल न करे वरना गूर हमारा जल जाएगा गूर मेरा अच्छे से मेल्ट हो गया है आप चाहे तो गूर की जगा च पारी सामगरी के ओपर डालेंगे क्योंकि ठंडा होने पर गूर जम जाएगा अब आप कल्ची की हेल्प से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले क्योंकि गूर हमारा बहुत गर्म है जब यह हलका ठंडा हो जाए तो फिर आप हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर ले मखाने में पिलिया है एक चमच घी और आधी कटोरी रूम टंपरेचर दूद अगर आपके लड़ू अभी भी नहीं बंद रही है तो आप एक चमच दूद एड़ करके लड़ू को बान सकते हैं मैंने यापे दो चमच दूद का यूज किया है और लड़ू मेरा बनने लगा है तो आप भी एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा बहुत स्वादिस्ट एंड पॉस्टिक लड़ू है ये लड़ू 10 से 15 दिन तक खराम नहीं होता है पर ये इतना टेस्टी होता है कि आपके गर रोज खाते हैं तो आपको एनरजी की कमी बिलकुल महसूस नहीं होगी बहुत अच्छा फीलोगा आपको बहुत अच्छा लगेगा अगर आप बच्चो को देते हो तो उनके हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और सेड कीजिएगा तो आप भी बनाईए और इंजोई कीजिए ये टेस्टी लड्डू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई ठैंक यू